Hello दोस्तों, आप देख रहे हैं technical extension, मैं हूं आपका दोस्त Subrata. दोस्तों, आप लोग domain name के बारे में जानते ही होंगे। google.com, ये google.com एक domain name है और google.com खोलते ही जो चीज़ सामने आते हैं उसको बोला जाता है google.com search engine page, यानी गूगल का वेबसाइट। तो दोस्तों, ये जो domain name होता है, आपको पता है ये domain name, domain name का प्राइस कितना तक जाता है? domain name आपको एक सौ बासठ रुपया से आपको मिल सकता है करोड़ों रुपया तक। जी हाँ दोस्तों, सही सुने आप, करोड़ों रुपया तक domain name अवेलेबल होता है मार्केट में। मार्केट मतलब ग्लोबल मार्केट में, वेब पे। तो जो लोग डोमेन और होस्टिंग प्रोवाइड करते हैं, जैसे go daddy हो गया, hostinger हो गया, namecheap हो गया, बहुत सारे डोमेन प्रोवाइडर हैं जहां से हम लोग डोमेन परचेस करते हैं। तो हम आपको वहां पे ले जाके कुछ ऐसा डोमेन हम आपको दिखाएंगे जो डोमेन का प्राइस देख के आप लोग चौंक जाओगे। तो ऐसा ही टॉप मोस्ट फाइव मैं कुछ डोमेन के बारे में हम आपसे बात करूंगा इस वीडियो में। वीडियो पसंद है जल्दी से लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए। वीडियो को जल्दी से अपने दोस्त लोगों के साथ शेयर कर दीजिए ताकि वो लोगों के पास भी ये इंफॉर्मेशन पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। चैनल में अगर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए। तो दोस्तों, ये है godaddy इंडिया का पेज, जहां पे आप देख रहे हैं एक डोमेन ऑलरेडी हम सर्च किए थे, डाई थेरो, इसका नाम है डाई थेरो डॉट कॉम। ये डोमेन का प्राइस देख पा रहे हैं आप, तीन लाख रुपए के करीब है। तो ये डोमेन जो है दोस्तों, ये एक premium domain है और premium domain का प्राइस ये लाखों रुपए से दोस्तों हो जाता है। तो दोस्तों, ये डाई थेरो के बाद जो हम आपको दिखाने जा रहे हैं दूसरा पेज में, वो देखिए वाईफाई डॉट कॉम। यहाँ पे देखिए डब्ल्यू आई एफ आई होना चाहिए, यहाँ पे एफ वाई हो गया। दोस्तों, domain name ऐसा ही होता है, premium domain name पे कुछ लेटर आपका इधर उधर होता है, लेकिन इससे कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि हम लोग स्पेलिंग जो होता है उसके हिसाब से हम लोग जो प्रोनाउंसिएशन करते हैं। तो ये देखिए वाईफाई ही बोलेंगे हम लोग, वाईफाई डब्ल्यू I F I भी वाईफाई होता है, डब्ल्यू आई एफ वाई भी वाईफाई होता है। वाईफाई डॉट कॉम का प्राइस आप देख पा रहे हैं साढ़े सात लाख रुपया दाम है दोस्तों। ये एक premium domain है जो go daddy में अवेलेबल है दोस्तों। बहुत सारे डोमेन प्रोवाइडर होता है, जैसे कि go daddy हो गया, hostinger हो गया, आपका hostgator हो गया, namecheap हो गया। हर जगह में आपको इसके करीब ही आपको मिलेगा ये प्राइस। ऐसा नहीं है कि सिर्फ go daddy में ऐसा प्राइस मिलेगा, दूसरा कहीं पे जाओगे तो इससे थोड़ा कम मिलेगा, ऐसा भी हो सकता है। डिपेंड करता है इसका वैल्यूएशन के ऊपर दोस्तों, इसका सर्च के ऊपर, इसका रैंकिंग के ऊपर। तीसरा डोमेन मैं आपको दिखाने जा रहा हूं, ये देखिए बाई बाई डॉट कॉम, जिसका दाम है आपका तीस लाख के आसपास दोस्तों। बाई बाई डॉट कॉम देखिए कितना बोलने में अच्छा लगता है, लेकिन अच्छा होने से इसका प्राइस भी अच्छा हो जाता है दोस्तों। और लिखा हुआ है यहाँ पे मिनिमम ऑफर, यानी ये आपका मिनिमम प्राइस है इस डोमेन का, इससे आपको ज़्यादा ही पे करना पड़ेगा इस डोमेन को बाई करने के लिए। चौथा हम लोग डोमेन पे चलते हैं दोस्तों, देखिए कैश लैब डॉट कॉम, जो 43 लैक्स के आसपास है प्राइस। यहाँ पे देखिए कोई मिनिमम प्राइस मेंशन नहीं किया हुआ है, यानी ये आपको 43 लाख रुपए के आसपास ये जो प्राइस दिखा रहा है वही प्राइस में आपको ये मिलने वाला है अगर आप खरीदोगे तो। और यहाँ पे देखिए वाई इट्स ग्रेट बोल के दिया हुआ है। लैब बहुत अच्छा एक कीवर्ड है सर्च करने वाले, वाइडली यूज्ड कीवर्ड। और cash lab dot com is easy to remember, यानी जो हम लोगों को याद रखने के लिए सुविधा होता है वो है कैश लैब, ये नाम जो है, इसलिए इसका प्रीमियम क्वालिटी बनाया गया है। इंक्लूड्स बेसिक प्राइवेसी प्रोटेक्शन, ये नॉर्मली कोई डोमेन प्रोवाइडर देता है। इसके बाद हम आपको दिखा रहे हैं अबाउट यू डॉट कॉम, जो 54 लाख प्राइस है दोस्तों, 54 लाख seventy four thousand four hundred fifty two dot fifty five यानी 453। ओके, तो ये अबाउट यू डॉट कॉम का प्राइस है 54 लाख के आसपास। तो दोस्तों top 5 प्रीमियम डोमेन के बाद मैं दिखाने वाला हूं वीडियो के लास्ट में 2194 करोड़ का जो डोमेन है। तो चलिए दोस्तों इसके बाद नेक्स्ट चलते हैं बिकॉज डॉट कॉम। देखिए दोस्तों हम लोग बिकॉज अगर हम लोग लिखते हैं इंग्लिश में तो B E C A U A C लिखते हैं, लेकिन यहाँ पे देखिए सिर्फ बी और कॉज दे दिया, ओके बी कॉज। ओके, तो ये भी आपको जब प्रोनाउंसिएशन करते हैं हम लोग जब उच्चारण करते हैं तो इसको भी बी कॉज ही हम लोग बोलते हैं। तो because dot com domain available है ऑलरेडी, जो 64 लाख के पास है प्राइस। और इसके बाद अगर आप एट नाइनटी नाइन प्लस ईयर यहाँ पे देखिए एक क्वेश्चन मार्क दिया हुआ है जहां पे लिखा हुआ है this is one time price set by the owner, यानी जो ओनर है, यानी ये कोई भी एक ओनर ने खरीद के रखा है और इसको सेल कर रहा है। Okay, once you have purchase the domain you your only remaining cost will be the standard yearly registration fee of 899 per year. यानी दोस्तों आपका अगर आप ये परचेस कर लेते हो इसका रिन्यूअल आपको 899 हो सकता है या तो इससे ज्यादा भी हो सकता है। और इसके साथ आपका टैक्स आएगा I can fee 13.32 included per domain per year. Okay, इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट डोमेन पे, udex dot com is available, जिसका प्राइस है 72 लैक्स। ओके दोस्तों, इसके बाद चलते हैं फिटमैन डॉट कॉम, जिसका प्राइस है 1 करोड़ रुपया। दोस्तों देखिए करोड़ से स्टार्ट हो गया। फिटमैन डॉट कॉम आपको डोमेन अगर खरीदना है तो आपको 1 करोड़ रुपया खर्च करना होगा। इसके बाद आते हैं दोस्तों वी ट्रस्ट डॉट कॉम। देखिए जितना आपको कॉमन कीवर्ड आप करोगे, जितना भी कॉमन कीवर्ड से आप लोग डोमेन बनाओगे उतना आपको डोमेन प्रीमियम लेवल पे चला जाएगा। जैसे कि वी ट्रस्ट, देखिए हम लोग कॉमनली बोलते हैं कि वी ट्रस्ट, ओके, तो ये एक बहुत अच्छा कीवर्ड है, तो कीवर्ड के ऊपर भी domain name का प्राइस डिसाइड होता है। इसके बाद फिफ्थ दिखाते हैं आपको जो top 5 में आ रहा है वो है hero dot I O, two crore fifty five lakhs. Okay, पहला जो था देखिए टू करोड़ ट्वेंटी वन लाख और ये है टू करोड़ फिफ्टी फाइव लैक्स। ओके, अब दोस्तों हम आपको बताते हैं ये डोमेन का सेलिंग कैसे होता है। दोस्तों डोमेन जो सेल करते हैं, देखिए आप भी कोई भी एक डोमेन खरीद के रख सकते हैं। अगर आपको लगता है कि ये डोमेन का सर्च और इसके ऊपर सर्च हो सकता है थोड़ा दिन में बहुत ज़्यादा, तो वो डोमेन आप खरीद सकते हैं। अगर आपको हज़ार रुपये में या दो सौ रुपये में या छः सौ रुपये तक आपको भी डोमेन मिल सकता है दोस्तों। ऐसा नहीं है कि आपको डोमेन खरीदने के लिए लाखों रुपए खर्च करना होता है। ये डोमेन जैसे आप देख पा रहे हैं हीरो डॉट आई ओ, ये भी जब कोई किसी ने खरीदा था तो वो डोमेन का प्राइस हो सकता है हजार रुपये अभी था दोस्तों। अब दोस्तों मैं आपको दिखाता हूं एक पैनल, जिस पैनल से लोगों ने, बहुत सारे लोगों ने डोमेन का बिजनेस करते हैं, यानी डोमेन खरीदना डोमेन बेचना दोनों ही चलता है इस पैनल से। इस पैनल का नाम है दोस्तों फ्लिपा। तो यह है दोस्तों फ्लिपा का साइट, जहां पे ग्लोबली डोमेन खरीदना डोमेन बेचना दोनों ही होता है। यहां से आप लोग premium domain खरीद खरीद भी सकते हो, या आपके पास कोई कम दाम में भी डोमेन है उसको भी तो आप थोड़ा प्राइस हाइक करके भी बेच सकते हो। यहाँ पे आप देख ही लिए स्क्रीन पे कि यहाँ पे U F O disclosures dot com बोल के एक डोमेन है जिसका प्राइस आप देख पा रहे हैं। यहाँ पे आस्किंग प्राइस यहाँ पे दिया हुआ है। आस्किंग प्राइस मतलब हो गया जो ओनर ने बेच रहे हैं इस डोमेन को वो ये प्राइस रखा है। यानी यूएफओ और डिस्क्लोजर्स दोनों ही आपका मीनिंगफुल वर्ड है और दोनों ही कीवर्ड में बहुत अच्छा रैंकिंग में गूगल में प्रेजेंट है, इसीलिए इसका आस्किंग प्राइस ऐसा गया है। तो अगर हम ये आस्किंग प्राइस को क्लिक करें यहाँ पे नीचे में व्यू लिस्टिंग में, तो आप देख पा रहे हैं ये पेज में आपको दिखता है कि U F O disclosures dot com सोलह दिन का एज है, namecheap में रजिस्टर किया हुआ है और बारह मंथ्स का एक्सपायरी है, मतलब एक साल का अभी बुकिंग होगा अगर आप इसको परचेस करेंगे तो। और ये premium domain क्लासिफाइड है। और दोस्तों यहाँ पे देखिए कॉन्टैक्ट सेलर के बटन दिया हुआ है और मेक ऑफर भी दिया हुआ है। आप अगर इससे कम प्राइस में भी इनको ऑफर कर सकते हैं कि मेरे को इन इतना कम प्राइस में चाहिए, तो आप ऑफर करके देख सकते हैं। वो अगर एक्सेप्ट करता है तभी आप ये खरीद सकते हो। तो इसका आस्किंग प्राइस जो है दोस्तों, मैं इसको हिसाब करता हूं कि कितना बनता है। तो इसके लिए मैं पहले जाता हूं आपका डॉलर टू आर एस लिख के गूगल में सर्च करता हूं। अभी देख लेते डॉलर का प्राइस क्या चल रहा है। तो देखिए 73.16 आ रहा है। तो हमें काम करते हैं दोस्तों, 73.16 को कॉपी करते हैं और चलते हैं मेरा कैलकुलेटर में, यहाँ पे हम लोग पेस्ट करते हैं और यहाँ पे करते हैं मल्टीप्लाई। मल्टीप्लाई करने के बाद यहाँ पे ये प्राइस को, इस प्राइस को कॉपी करते हैं। कॉपी करने के बाद करते हैं यहाँ पे पेस्ट और हम लोग एंटर करते हैं। देखिए प्राइस क्या आ रहा है दोस्तों, 2194 करोड़ रुपया इसका दाम है। जी हाँ दोस्तों, ये premium domain है, ये सबसे ज्यादा अभी वर्ल्ड का नंबर वन premium domain है जो डोमेन का प्राइस ऐसा है। तो वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। ऐसे ही टेक अपडेट आपको मिलते रहेंगे मेरा चैनल technical extension पे। आशा करते हैं वीडियो आपको पसंद आया है। वीडियो पसंद आने जल्दी से लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए अपने दोस्त लोगों के साथ ताकि सबको पता चले दुनिया में सबसे ज्यादा प्राइस वाला premium domain कौन सा है। और दूसरी बात, अगर आप चैनल पे नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूले। धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम।